बवासीर का आयूर्वेदे के लाज बवासीर में किसी प्रकार की पीड़ा नहीं होती है इसमें मलत्याग करते समय खून आता है इसमें गुदा के अंदर मस्से हो जाते हैं मलत्याग के समय खून मल के साथ निकलता है बवासीर में पेट की समस्या अधेक रहती है कबज एवं गैस की समस्या बनी ही रहती है इसके मस्सों में रक्तसराव नहीं होता है यह मस्से बाहर आसानी से देखे जा सकते हैं इन में बार बार खुजली एवं जलन होती है चुरुवाती अवस्था में यह तकलीफ नहीं दे लेकिन लगातार अस्वस्थ खान पान और कब्ज रहने से यह फूल जाते हैं। इसमें भी असहनिय पीड़ा होती हैं मलत्याग करते समय और उसके बाद भी रोगी को दर्द बना रहता है। वो ठीक तरह से चल फिर नहीं पाता है और बैठने में भी तकलीफ महसूस करता इस वीडियो में हम आपको खूनी और मस्य वाली बादी बवासीर की समस्या से रहत पाने के लिए आयूरवेदे खरबल दवा के बारे में विस्तरत रूप से जानकारी दे रहे हैं। बवासीर की समस्या का आयूरवेदे के लाज। पाइल्स गॉन कैपसूल बवासीर की सम समस्या से चुटकारा दिलाता है। काप्सूल मलत्याग के दौरान रक्तस्राव को नियंत्रित कर खूनी बवासीर में भी राहत प्रदान करने के लिए अत्यंत कारगह है। काप्सूल मलत्याग को दोबारा होने से रोकने के लिए गुदा मार्क की दिवारों और उतकों को मजबूत करते हैं। ये काप्सूल मलत्याग के दौरान या बाद में होने वाले दर्द को शांत करते हैं ताकि व्यक्ति को गंभीर परिशानी से बचाया जा सके। इन काप्सूलों में सामगरी के रूप में शुधर जड़ी बूटिया होती है इसलिए ये भरोसे मन पाइल्स प्राकृते के लाज है। पाइल्स गौन काप्सूल के बारे में अधिक जानकारी के लिए इस विडियो को अंत तक देखें। पाइल्स गौन काप्सूल में अत्यधिक लाबकारी और प्रभावी जड़ी बूटिया होती है जैसे रीठा काली जीरी हरिता की आदी। यह रक्तसराव बवासीर फिशर फिस्टला खुजली मलाशे की सूजन जैसे विकारों को दूर करने में बहुत प्रभावी और सहायक है। पाइल्स गौन काप्सूल द्वारा प्रदान किया गया हर्बल बवासीर उपचार मौजूदा समस्या को हल करने में सबसे प्रभावी है और उनकी पुनरावरित्ती को भी रोकता है। पाइल्स गौन काप्सूल सौ प्रतिशत प्राकृतिक जडीबूतियों से निर्मित एक लाख से अधिक संतुष्ट क्राहत जी एमपी प्रमानेत कुन्वता संपून भारत में उपलब्ध प्रोडक्ट लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर हमारे साथ जुड़े और हमारी आने वाली नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए यूट्यूब के बेल आइकॉन को प्रेस करें